राजेंद्रपुर नाम का गांव नदी के किनारे बसा हुआ था। उस गांव के सभी लोगों का जीवन उसी नदी पर निर्भर था। उसी नदी के पानी पे निर्भर होकर अपनी खेती चलाते तो कुछ मछलियां पकड़कर उसका व्यापार करते थे। उन्हीं लोगों में राजू नाम का एक किसान भी था। वो खेती करता और अपनी पत्नी उर्मिला और बच्चे कीर्ति और बालू की परवरिश किया करता था। उनकी थोड़ी बहुत आमदनी में भी वे सभी बहुत खुश रहते थे। एक दिन राजू और उर्मिला अपनी खेती के जमीन पर नदी का पानी बढ़ाने के लिए नदी के किनारे पहुंचे। अचानक वहां पर आई एक बड़ी लट ने उन्हें अपने अंदर समेट लिया। इस तरह बालू और कीर्ति अनाथ हो गए। बालू और कीर्ति कोई भी काम करना नहीं जानते थे। एक दिन बालू ने अपनी दीदी कीर्ति से कहा,
दीदी, अब हमारे माँ बाबूजी नहीं है और हमें कोई काम भी नहीं आता। अब हम कैसे जिएंगे? हमारा पेट अब कैसे भर पाएंगे दीदी?
अब हम ऐसा नहीं कह सकते बालू, कोई ना कोई काम तो हमें करना ही होगा ना। अपना पेट पालने के लिए कोई ना कोई काम तो हमें करना होगा ना। ऐसे कीर्ति ने कहा। फिर उन दोनों ने तय किया और पूरे गांव में काम ढूंढने के लिए निकल पड़े, पर उन्हें कहीं भी कोई काम नहीं मिला। ऐसे में विजया नाम की एक औरत के पास कीर्ति और बालू काम मांगने गए। माई, हम अनाथ बच्चे हैं, हमारा कोई नहीं, हमें खाना खाए हुए दो दिन हो गए। दया कर अगर आप हमें कोई काम देंगी तो उसके कमाए हुए पैसों से हम पेट भर लेंगे। ऐसे कीर्ति ने विनती की। क्या कहा? तुम दोनों बच्चे हो, शैतान हो, अपने माँ बाप को ही खाने वाले शैतान हो। माँ बाबूजी जब दिन रात कड़ी मेहनत करते थे तब आराम से घर पर ऐंठ कर बैठा करते थे। तुम जैसों को भला मैं कैसा काम दूं? अब तक अपने घर में तो कर लिया अनर्थ, अभी हमारे घर में किसको निपटाने आए हो? जब तक मैं जिंदा हूँ तुम्हारे मनहूस कदम हमारे घर पे नहीं पड़ने दूंगी।
आंटी, आप जबान संभाल कर बात कीजिए, हम कुछ नहीं कह रहे, इसलिए जो मुंह आया कहते जा रहे हो। हमारे माँ बाबूजी नदी में बड़ी उफान आने की वजह से बहकर मर गए, भला हम उन्हें क्यों मारेंगे? वैसे ही हम उनको खोने के दुख में हैं और ऊपर से आप हमें इतनी तीखी बातें कर रही हैं।
हम तो आपके पास काम मांगने आए थे, आपकी जायदाद हमारे नाम करने के लिए नहीं ना। काम हो तो हो ऐसा कहिए और नहीं तो नहीं, लेकिन इतना सब कुछ हमें मत सुनाइए ना।
इस पर विजया ने कहा, क्या कहा? मुझे से जबान लड़ाती है? मैं जो मन किया वो कहूँगी, क्या कर लेगी तू? यूँ कटु बातें कर उन दोनों को घर से बाहर कर देती है। बालू और कीर्ति रोते हुए वहाँ से चले गए। तब बालू ने कहा,
दीदी, उस आंटी ने ऐसे क्यों कहा? थोड़ी भी इंसानियत नहीं। ऊपर से कह रही है कि माँ बाबूजी को हमने मारा। मुझे बहुत बुरा लगा दीदी।
वो पैसे वाले लोग हैं ना बालू, वो जो भी कहेंगे वही सच माना जाएगा। हम जैसों की तकलीफ कोई नहीं समझेगा। ऐसा कहते हुए वे दोनों नदी के किनारे चल रहे थे।
आज की रात हमें इस नदी के पानी को पेट भर पी के ही गुजारना होगा। लगता है ये नदी ही हमारा सहारा होगी।
इतने में नदी के ऊपर से बहुत सारे तरह तरह के व्यंजन बहते हुए जा रहे थे, जिसे देखकर बालू और कीर्ति के होश उड़ गए। तब बालू ने कहा,
दीदी, देखा तुमने कितने सारे तरह तरह के व्यंजन है ये। ये कहाँ से आ रहे होंगे?
बालू, सबसे पहले अपना पेट भर लेते हैं, उसके बाद में ये सब सोचेंगे। नदी में बहते हुए तरह तरह के व्यंजनों को उन दोनों ने पेट भर खाया। तब बालू ने दीदी से कहा,
बाप रे, कितने दिनों बाद हमने तरह तरह का खाना खाया है ना दीदी?
हाँ बालू, सच कहा, बहुत दिनों बाद हमने इतना सारा खाना खाया, पर ये बात समझ में नहीं आई कि ये सब कहाँ से आ रहा है। ऐसे कीर्ति ने कहा। फिर वे दोनों ये जानने की बहुत कोशिश करते रहे कि ये खाना कहाँ से आ रहा है, पर वो पता नहीं लगा पाए। पर हर दिन ठीक उसी समय जैसे कोई उन्हें खाना भेज रहा हो, इस तरह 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 का व्यंजन वहाँ आया करता। अगले कुछ दिनों तक उन दोनों ने बहुत कोशिश की ये जानने की कि ये खाना कहाँ से आ रहा था। आखिरकार उन्होंने कोशिश छोड़ दी। एक दिन कीर्ति ने अपने भाई बालू से कहा, बालू, हमें हर दिन यहाँ आहार मिल रहा है, अपना पेट भर रहा है, पर यहाँ पर बहुत सारा खाना व्यर्थ हो रहा है। पर गांव में ऐसे कई गरीब लोग हैं जिन्हें खाना नहीं मिलता। हम हर रोज यहाँ से खाना ले जाकर उन तक पहुँचाया करेंगे। ऐसे कीर्ति के कहने पर बालू ने कहा,
तभी तो तुम मुझे इतनी पसंद हो दीदी। गरीब लोगों को तकलीफ ना हो इसका बहुत ध्यान होता है तुम्हें। जैसा तुम कहती हो वैसे ही करेंगे।
उस दिन से कीर्ति और बालू नदी के पास आकर टोकरी भर उसमें बह रहा खाना भर कर गांव में जो भी खाने के अभाव में रहता और जो भूख से तिलमिला रहा होता उन्हें खाना पहुंचाते। इस तरह नदी में बहता हुआ वो अन्न गरीबों के लिए जैसे मसीहा बन गया था।
रामंतपुर नाम के गांव में एक पुराना सा स्कूल था। उस गांव में कुछ धनी लोग थे और बहुत ज्यादा गरीब लोग। गांव के उस स्कूल में टीचर्स की तंगी रहा करती थी, इसलिए धनवान परिवार वाले अपने बच्चों को दूर ही सही पर शहर के एक अच्छे स्कूल में पढ़ाया करते। उस गांव में रहने वाले गरीब लोगों की इतनी हैसियत नहीं थी कि वो शहर के स्कूल की फीस भर पाते, इसलिए ना चाहकर भी गांव वाले स्कूल ही अपने बच्चों को भेजा करते। उसी गांव में राम नाम का एक किसान रहता था। उसकी पत्नी का देहांत हुआ था। उसकी दो संतानें थी, एक बेटी और एक बेटा। बेटी का नाम कीर्ति जो बड़ी थी और बेटे का नाम बालू जो छोटा था। राम अपने बच्चों को गांव के उसी स्कूल में पढ़ने भेजा करता था। यूं ही दिन बीत रहे थे। एक दिन उस गांव में एक नई टीचर आई। उसका नाम कांता था। वो देखने में बड़ी ही गुस्से वाली लगती थी। उसके चेहरे पर कभी भी हंसी दिखाई नहीं देती थी। हर समय गुस्से में रहा करती थी। बच्चों को हर समय डांटा मारा करती थी। बच्चों के साथ दुर्व्यवहार करती थी। बच्चे कांता टीचर को जैसे ही देखते घबराकर कांपने लगते थे। ऐसे में एक दिन बालू कीर्ति से यूं कह रहा था,
दीदी, ये कांता टीचर भला है कैसी? हमेशा ऐसा चेहरा होता है जैसे कुछ खो गया हो। हमेशा भड़की हुई होती है। कोई भी भला कुछ भी पूछे बहुत गुस्से से जवाब देती है।
हाँ बालू, टीचर की क्लास में देर से आओ तो गलती, साथ बैठे विद्यार्थी के साथ जरूरी बात करो तो भी गलती, खाओ तो गलती। वो हम गलती करते हैं इसलिए नहीं मारती, बल्कि मारने के लिए हमें कोई ना कोई बहाना ढूंढती है। इस तरह बच्चे कांता टीचर से बहुत डरा करते थे। एक दिन सभी बच्चे मिलकर खेल रहे थे। बच्चों को इस तरह खेलता हुआ देख कांता टीचर के गुस्से का पारा चढ़ गया। कांता ने जोर से चिल्लाकर उनसे कहा, बच्चों क्या कर रहे हो तुम लोग वहाँ पर? आओ यहाँ। उस समय तक खुशी से खेल रहे बच्चों के चेहरे पर ऐसा डर छा गया था जैसे उन्होंने कोई बड़ा सा भूत देख लिया हो। अच्छा, तो मुझे स्कूल में ना देखकर तुम खेलने के लिए चले जाओगे? फिर कांता ने एक एक को अलग अलग तरह की सजा दी। बालू को दीवार कुर्सी बना दी, कीर्ति को झुकाकर उसके पीठ पर कुछ किताबें रख दिए। बालू, अगर तू थोड़ा भी हिला और कीर्ति तुम तुम्हारे पीठ से एक भी किताब अगर गिरी तो मैं यहीं पर बैठी हूँ, देख रही हूँ। तुम सब मेरा गुस्सा तो जानते हो ना?
ऐसा कहकर कमरे में चली जाती है। बालू और कीर्ति की तरह बाकी बच्चों को भी उसने अजीब अजीब सजाएं दी थी। कुछ समय बाद कांता टीचर बालू और कीर्ति के पास आई। वैसे ही बहुत देर से बालू और कीर्ति उस स्थिति में खड़े हुए थे। अब उन दोनों में इतनी ताकत नहीं थी कि वो दोनों और कुछ समय तक ऐसे रह पाते। ठीक उसी समय कांता एक लंबी सी छड़ी लिए वहां पर पहुंची। कांता के हाथ में छड़ी देखकर घबराया हुआ बालू तपाक से दीवार कुर्सी से उठ जाता है। कांता के कहने के पहले ही बालू का इस तरह उठ जाना कांता को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ और वो उसकी बहुत पिटाई करने लगी।
टीचर, मैंने जानबूझ के नहीं किया, आपके हाथ में छड़ी देखकर मैं घबरा गया था, इसलिए उठ गया टीचर।
बालू कह रहा था, फिर भी कांता बिना रुके उसे मारे जा रही थी। बालू, क्या मैंने तुमसे कहा था उठने के लिए? कांता से घबराई हुई कीर्ति हिली और उसके पीठ से भी किताबें गिर गई। जैसे ही कांता ने गिरी हुई किताबें देखी, उसने कीर्ति से कहा, हे भगवान, क्या कर रहे हैं ये बच्चे, बख्श दो मुझे इनसे। यूं जोर जोर से कांता चिल्लाने लगी। फिर कांता कीर्ति के पीठ पर छड़ी से मारने लगी। कीर्ति उन मार को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। टीचर मत मारिए ना, बहुत दर्द हो रहा है टीचर। कीर्ति विनती करती रही। फिर कीर्ति और बालू वहां से भागकर घर चले गए। बच्चे इकट्ठे हुए और वहां बैठकर बात करने लगे।
दीदी, ये कांता टीचर हमें इतना मारती है ना, हमें उसे किसी तरह सबक सिखाना चाहिए।
हाँ बालू, हम उन्हें बिना बताए उनके घर चलते हैं और उनकी अकल ठिकाने लगाते हैं। फिर बालू और कीर्ति मिलकर कांता के घर चले जाते हैं। खिड़की से उसे ताकते रहते हैं। कांता अपने नन्हे से शिशु को अपनी गोदी में लेकर रो रही थी। इतने में टीचर के पति वहां पर आए और उसकी पिटाई कर पैसे लेकर वहां से चले गए। ये सब देखकर कीर्ति ने बालू से कहा, मेरी समझ में आ गया कि टीचर अपने साथ ऐसा बर्ताव क्यों करती है। घर में वो जो कुछ अपने पति की वजह से सहती है, उसका सारा गुस्सा हम पर उतारती है।
दीदी, इसका मतलब ये है कि अगर टीचर हमसे अच्छे से रहे तो उसके लिए हमें उनके पति को ठीक करना पड़ेगा।
फिर उन दोनों ने मिलकर एक पुलिस को वहां पर बुलाया। जिस समय पुलिस वहां पर आए थे, ठीक उसी समय कांता के पति उसे मार रहे थे। पुलिस ने सब कुछ आंखों से देख लिया। तुरंत उसने कांता के पति पर गन पॉइंट किया। एक नन्हे से बच्चे की माँ के साथ इस तरह जानवरों जैसा व्यवहार, ऐसे मारते हुए हाथ नहीं कांपे। तुम जैसों को जीने का कोई हक नहीं। इस तरह आग बबूला होते पुलिस को रोककर कांता ने कहा, सर जी, वो मारे या पीटे, वो चाहे जैसे भी है, मेरे पति हैं। यूं रोते हुए कांता विनती करने लगी। पुलिस कांता के पति की ओर देखते हुए बोला,
देखा तुम्हारी पत्नी का कितना बड़ा दिल है। तुम्हारे इस तरह के निर्दयी व्यवहार के बाद भी वो मुझसे हाथ जोड़कर तुम्हें बख्शने के लिए कह रही है। उसे वार्न कर पुलिस वहाँ से चला जाता है। बालू और कीर्ति भी चले जाते हैं। कांता के उस पर रहे प्यार को समझकर कांता के पति ने शराब पीना छोड़ दिया और अपने बीवी और बच्चे के साथ खुशी से रहने लगा। घर पर अपने पति की हिंसा कम होने पर कांता भी बहुत खुश हुई, जिसके परिणाम स्वरूप अब वो स्कूल में बच्चों को डांटा या मारा नहीं करती थी। अपनी बदली हुई टीचर को देखकर कीर्ति और बालू भी बहुत खुश हुए।